हेलो एवरीवन तो आज हम बनाएँगे street style egg pakora okay? तो इसके लिए मैंने सबसे पहले अंडों को उबाल लिया। देखिए मैंने सेवन एग्स लिए हैं, उनको मैंने उबाल के छीन लिया है। और इसके लिए हमें बेसन चाहिए तो बेसन में घोलने के लिए मैंने लिया है हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और इनको हम बहुत अच्छे से कूट लेंगे ऐसे। मिक्सी में अगर हम ग्राइंड करते हैं तो उसका फ्लेवर अलग आता है और अगर हमें इस तरह से कूटते हैं तो उसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तो मैंने इसको बारीक कूट लिया और फिर हम एक बाउल में लेंगे बेसन, ठीक है। अकॉर्डिंग टू एग्स आप बेसन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके एग्स ज़्यादा हैं तो एग्स तो बेसन भी ज़्यादा लगेगा। तो देखिए मैंने इतना बेसन लिया और मैंने जो ये दरदरा पिसा था मसाला, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, ये इसमें मैंने ऐड कर दिया। अब इसमें हमने डाला अजवाइन, नमक और रेड चिल्ली हम हल्की सी डालेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी इसमें ग्रीन चिल्लीज ऐड कर दी हैं, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप स्पाइसी खाते हैं तो आप रेड चिल्ली पाउडर ऐड कर सकते हैं। और अजवाइन ज़रूर डालिएगा, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। फिर हम इसका बहुत थिक सा घोल बनाएंगे, पतला बिल्कुल नहीं करना, बहुत ही थिक सा घोल बना लेंगे हम। देखिए इस तरह से, इस तरह से देखिए बहुत गाढ़ा सा घोल बनाया मैंने, क्योंकि ये बिल्कुल तभी एग एग से लिपटा हुआ रहेगा, नहीं तो बह जाएगा जब हम इसमें एग डालेंगे तो। तो ये एग्स को मैंने लेंथ वाइज बीच में से काट लिया इस तरह से। देखिए सारे एग्स को मैं धीरे धीरे करके और बीच में से टू पीसीस में कट कर लूँगी लेंथ वाइज। ओके, तो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि हमने क्या करना है, एग्स को डिप करना है बेसन में। और उतनी देर हम साइड में क्या करेंगे, लोहे की कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल गरम करने के लिए रख देंगे। ओके, मस्टर्ड ऑयल में जब हम पकौड़े बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया crispy बनते हैं। तो जब ये हीट निकलने लगती है ऑयल में से तो हम उसमें डालेंगे ऐसे एग्स और बेसन में डिप करके अच्छे से हम इसको गरम ऑयल में फ्राई करेंगे। देखिए एक एक करके डालते जाइए क्योंकि इसका जो योक है वो निकल ना जाए, इसलिए बहुत आराम से उठाइए, उसमें डिप करिए एक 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 करके और मस्टर्ड ऑयल में बिल्कुल लो गैस पर हमने इसको फ्राई करना है।
देखिए इस तरह से, देखो थिक बेसन है तो इससे ये बिल्कुल भी बह नहीं रहा है और अंडों के साथ ही लगा हुआ है। तो देखिए हमारे एग्स बन के रेडी हो गए। हमने इसको ऐसे प्लेट में सजाया और ऊपर से डालिए चाट मसाला, हरा धनिया, हरी प्याज और टमाटो केचप के साथ सर्व करिए और घर में बनाइए और मेरे को बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपके पकौड़े कैसे बने और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। ओके, फिर मिलते हैं।